हालो दोस्तों टैक्स पर वेल्थ में आपका स्वागत हैं मैं हिमान शिकुमार आज की सुबह की फाइनिसियल न्यूज और आज की न्यूज थोरी हमारी बरी हो सकती क्योंकि बहुत चीज कल अनॉंस्मेंट हुए हैं जो आज हमें कवर करने सबसे पहले मैं मार्केट की बात करूँ तो निफ्टी 274 पॉइंट और सेंसक्स 934 पॉइंट नीचे हैं यानि आप कहा सकते कि सिर्वाद से ही ऐसे ही ज़ल रहा कल मार्केट थोरा सा हाई था लेकिन आज जो क्रोना वायरस के नंबर्स बरे लग रहा ह कि उसका इंपक्ट है प्लस यूएस मार्केट भी कल मार्केट नीचे रहा तो इन सब का मिला जुला असर है मार्केट पे और अभी जो नंबर्स बढ़ने की आसंका है उसकी वजह से भी लग रहा है कि मार्केट के हालात ऐसे ही कुछ दिन बने रहेंगे तो अब बात करते ह है कि जैसा मैंने कुछ दिन पहले भी कहा था कि मैंने ट्विट किया था मोधी जी को कि हमें तीन मेने का स्टेइ मिलना चाहिए लोन पे वह अलड़ी मिला और कल पीएसव बैंक ने जितने भी पीएसव बैंक है उन्होंने एनाउंस किया कि वह अपने कस्टमर के नेक्स फ् लोन किसी भी तरह का तो एक अच्छी चीज इसी बीच में एपी आई ने जो जो इंडियन मार्केट में स्टॉक में यह यूवर यूज होता है उन्होंने कल जो रिपोर्ट आरी मार्च में 15.9 बिलियन डॉलर का बिड्रॉव हुआ है तो आप कह सकते कि मार्केट के हालत इ पहली चीज जो अभी मोधी जी की एक उन्होंने एक फंड रेस किया है केर करके उसमें पीएम केर को हंड़ेट परसेंट डिडेक्शन दे दिया गया यानि कि जितना पैसा आप लगाएंगे वह आपको उसका बेनिफिट मिल जाएगा यानि कि आप एटी जी में जाके उसक और उसका डिडेक्शन आपको मिल जाएगा ठीक है आपका हो सकता है कैलकुलेशन अभी भी कुछ लाइबिलिटी रहे और उस तरह से रहे लेकिन आपका जो कंट्रिबूशन है वो 10% के बैरेकेटिंग में भी नहीं आएगा यानि अगर आपकी पेइंग लाइबिलिटी ब बहुत सेविंग रेट्स पे जो की एक अप्रेल से स्टार्ट होगा और 36 2020 तक अप्ली केबल होगा उसमें क्या क्या है उसमें है कि वन येर जो टाइम डिपोजिट था वो पहले 6.9 था उसको 5.5 कर दिया गया वन येर टाइम डिपोजिट का 2 येर का भी कर दिया गया 3 ये है वो पहले 7.7 था उसे 6.7 कर दिया गया ये हमारे चार्ट में भी आपको दिख रहा होगा senior citizen savings जो की 8.6 था उसे 7.4 कर दिया गया मंथली इंकम अकाउंट जो 7.6 था उसे 6.6 कर दिया गया नेशनल सेविंग सेटिफिकेट जो कि 7.9 था उसे 6.8 कर दिया गया पब्लिक प्रोविडिन्ट फंड मैंने अगर आपको याद है तो मैंने बहुत पहले भी कहा था जो कि 7.6 था उसे 6.9 कर दिया शुकन्या संब्रिदी 8.4 था उसे 7.6 कर दिया गया यानि इस quarter यह जो quarter है आपके लिए आपकी investment जो भी रही है अगर इस किसी category में तो काफी कम हो गई अब बात करते हैं कि और government ने क्या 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 तो कल government ने एक ordinance लाया उस ordinance में जो हम पहले भी बात कर चुके थे उसी ordinance को हम repeat कर रहे हैं क्योंकि यह पहले भी था लेकिन कल इसे notify कर दिया गया पहली चीज़ extension of return filing जो 18-19 की date थी उसे 30 जून कर दी गए extension of pen linking भी कर दीगे से एक जो बार-बार confusion मुझे भी लोगों ने whatsapp करके पूछा कि ATC, ATG, ATD chapter 6 की क्या investment हम करें आज तो क्या मुझे पिछले साल के benefit मिले गए उसके लिए बहुत clear कर दिया गया ATC, ATD और ATG में अगर आप 30 जून के पहले भी कोई investment करते हैं तो आप eligible है benefit लेने के लिए यानि PM care में भी अगर आज आप करते हैं आप पिछले साल में benefit ले सकते हैं यह बहुत risk मतलब अच्छा announcement है आप उहां से tax saving भी कर सकते हैं प्लस देश में contribute भी कर सकते हैं इसके अलावा अगर आपका कोई capital gain हुआ है और उसकी भी timeline बढ़ा दी गई है उसको भी 36 तक कर दिया है गर आप उसके पहले investment कर देते हैं तो आपको eligibility रहेगी किसी भी तरह की problem नहीं आएगी उससी के साथ अगर बात करें तो जो tax बिनामी law था उसके भी जो verdict है उसको 36 के लिए आगे बढ़ा दिया गया TCS TDS पे 9% का interest जो अलड़ी पहले बताया गया था वो कर दिया गया और इस तरह की अलग अलग तरह की घोसनाएं हो गई तो यानि आप कह सकते हैं कि यह एक बहुत बड़ी राहत है market को जहां पे आपको benefit मिल सकता है अब कुछ market के information के बात करें पहली चीज़ हीरो होंडा मोटर कॉप के पास लगबग 1.5 यूनिट बीस फोर्ट जो वैकिल है वो इन्वेंटरी में पड़ी हुई है उसको लेकिए काफी परिशान है जिस पर दस हजार से बंदल हजार तक का benefit दे रहे हैं ताकि उनका माल निकल सके अब यह उनलाइन की बात करें तो जो इंडिया का सबसे बड़ा एडुकॉम की कंपनी है जो डिस्टेंट लर्निंग पहुंच घर तक बहुंच आने में वह काफी सक्षम है उस पर भी काफी देखा जा रहा है उन पर भी काफी लोड है उनकी यूजर बर रहे हैं एक तो उ आपको साब दिख रही है मार्केट में दिख रही है यानि कि इसका इंपक्ट बहुत तेजी से बढ़ रहा है नंबर्स हमारे काफी तेजी से बढ़ रहा है और माना जा रहा है कि यह नंबर अभी कुछ दिन तो बढ़ता ही रहेगा बाकी देखते हैं कि क्या होता है शाम क आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो share सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ के साथ हम OTT के platform पे हम भी available हैं, आप किसी भी OTT platform पे आप हमें देख सकते हैं, बहुत बहुत धन्यवा, thank you